सभी बच्चों और अभिभावकों को नमस्कार। हमारी हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। तो बच्चों, आज हम सातवीं कक्षा के पहले पाठ बारहमासा के बारे में पढ़ेंगे, जो कि एक कविता है। इसके कवि नारायण लाल परमार जी है। इस कविता में हम, हमें यह पता लगेगा कि जो हमारे हिंदी नववर्ष है उनमें कौन-कौन से मास आते हैं। तो हमारे हिंदी नववर्ष के बारे में तो बच्चों को बिल्कुल ही ना के बराबर पता है, पर अंग्रेजी नववर्ष सभी को पता है कि 1 जनवरी को आता है, है ना बच्चों? तो चलिए आज हम हिंदी नववर्ष के बारे में पढ़ेंगे। हिंदी नववर्ष यानी हिंदी जो कैलेंडर है या हिंदी नववर्ष की जो शुरुआत है वो किसने की? ये शुरुआत की सम्राट विक्रमादित्य ने। और कब की पता है आपको? 2077 ईस्वी पूर्व। ठीक है, तो अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से कितना चल रहा है? 2020, 2020। तो हम अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से हम सत्तावन साल आगे हैं। हमारा जो कैलेंडर है हिंदी वो सत्तावन साल आगे है, यानी 57 इयर्स एडवांस है हम अंग्रेजी कैलेंडर से। तो बच्चों, आज हम अपनी कविता के माध्यम से आपको बारह मासे जो कविता है उसमें 12 महीने के बारे में आपको बताएंगे, जो अनेक अनेक तरह के उतार चढ़ाव जिंदगी में लाते हैं। हमें उन सबको समझना है, पढ़ना है और जीवन में उतारना है। यही इस कविता का उद्देश्य है। तो चलो बच्चों, हम इस कविता को शुरू करते हैं।
तो बच्चों देखिए, हमारे पंचांग में तिथियां चंद्रमा के अनुसार होती है और हर महीने में पूर्णिमा को चंद्रमा जिस नक्षत्र में होता है उसी के आधार पर हमारे महीनों के नाम रखे गए हैं। तो हर महीने का अपना एक अलग ही महत्व है। तो हम वर्ष की शुरुआत चैत मास से शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चों, चैत महीने का प्यारा सुंदर रूप अनूप है, गर्म हवा चलने लगती खटमीठी सी धूप है। तो इसमें क्या बताया है कवि ने कि जो हमारा चैत महीना है वो बड़ा ही निराला होता है, जो उसका रूप है वो बढ़िया बड़ा ही सुंदर होता है। क्यों? क्योंकि इस महीने में हल्की हल्की गर्मी शुरू हो जाती है। इस महीने में खट्टी मीठी सी धूप होती है जो कभी अच्छी लगती है तो कभी चुभने लगती है। तो कुछ इस तरह का हमारा चैत महीना होता है। ठीक है बेटा, जो चैत महीना होता है वो बड़ा निराला होता है, उसमें जो गर्म हवा है वो चलती है और खट्टी मीठी सी धूप निकलती है। तो आगे देखिए बच्चों, अगला जो हमारा महीना है वो है बैसाख। ये हमारा कौन सा महीना है? दूसरा। तो इसमें कवि ने क्या बताया है कि आते ही बैसाख के छुट्टी हुई मदरसों की, लगा गूंजने घर आंगन किलकारी से बच्चों की। तो इसमें क्या बताया है कि जैसे ही बैसाख लगता है, बैसाख हमारा कौन सा है? दूसरा महीना। तो जैसे ही बैसाख लगता है स्कूलों की छुट्टियां शुरू हो जाती है और बच्चे अपने घर में रहते हैं, तो घर आंगन में बच्चों की किलकारियां गूंजने लगती है। क्यों? क्योंकि स्कूल से तो छुट्टियां हो जाती है, सारे बच्चे घर में क्या है, आपस में बातें करते हैं, खेलते हैं, तो उनकी जो आवाज़ है उससे घर आंगन गूंजने लगता है, पूरे घर आंगन में उनकी चहचहाट सुनाई देती है। तो कुछ इस तरह से हमारा बैसाख का महीना होता है। आगे देखो बच्चों, जो हमारा अगला महीना है वो है जेठ। ठीक है, जेठ। और कौन सा महीना है ये? तीसरा। कोई लगातार हारा लेकिन कोई जीत रहा, तरह तरह के खेलों में जेठ महीना बीत रहा। तो देखिए बेटा, जेठ महीने में क्या होता है, अत्यधिक गर्मी शुरू हो जाती है। तो इस महीने में जो गर्मी का दौर है वो शुरू हो जाता है, स्कूलों की छुट्टियां हो, हुई रहती है और जो बच्चे हैं वो घर पर रहते हैं। घर पर ही वो क्या है, तरह तरह के खेल खेलते रहते हैं। और खेल में तो बेटा कोई हारता है कोई जीतता है, अर्थात खेल में तो ये होता है कोई लगातार हारता चला जाता है तो कोई जीतता। तो इसी तरह जेठ महीने में तरह तरह के खेल से जो हमारा जेठ महीना है वो बीत जाता है। ठीक है बेटा, तो जेठ महीने में क्या है, गर्मी होती है, बच्चे घर पर रहते हैं, कोई लगातार हारता है कोई जीतता है, और इसी तरह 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 के खेलों से जेठ महीना हमारा बीत जाता है। तो आगे चलिए, अगला जो हमारा महीना है चौथा, वो क्या है, आषाढ़। तो इस आषाढ़ महीने को हम देव शयन का समय भी कह सकते हैं, अर्थात देवों का सोने का जो समय होता है, यानी इस महीने में कोई भी जो शुभ काम या शुभ मुहूर्त नहीं होता। तो देखिए बेटा, इसमें काले काले बादल भी नभ में चले दहाड़ के, आंधी इतराने लगी लगते ही आषाढ़ के। तो जो आषाढ़ का महीना होता है इसमें काले काले बादल नभ में दहाड़ मार के चलते हैं। बादल जो काले काले उमड़ घुमड़ के आते हैं वो गर्जना करते हैं, और जब बादल गर्जना करते हैं तो क्या है, बारिश आती है, और बारिश क्या लाती है अपने साथ, आंधी तूफान। तो इसमें बताया गया है कि आंधी इतराने लगी लगते ही आषाढ़ के। जैसे ही आषाढ़ का महीना शुरू होता है हमारे आसमान में काले काले उमड़ घुमड़ कर बादल आ जाते हैं और वो दहाड़ मार मार के गर्जना करके आवाज़ के साथ चलते हैं और उनका साथ देने के लिए आंधी भी इतराती है। अर्थात बादलों के गड़गड़ाहट के साथ साथ आंधी भी आती है। कुछ इस तरह का हमारा जो ये महीना है वो होता है। आगे देखो बेटा, जो हमारा पांचवा महीना होता है ये कौन सा है? सावन। ठीक है, तो और ये तो सबको पता होगा कि सावन का जो महीना होता है ये शिवजी भगवान को समर्पित होता है। तो देखो बेटा इसको, सावन की शोभा न्यारी, हरियाली के ठाठ है, नदी सरोवर झलक रहे, डूब गए सब घाट है। तो इसमें क्या बताया गया है कि जो सावन की जो शोभा होती है, जो सावन की जो सुंदरता होती है वो सबसे अलग होती है। क्यों? क्योंकि सावन में खूब बारिश होती है, बारिश से चारों ओर सुंदरता फैल जाती है। गर्मी के बाद जब बारिश आती है तो सभी को राहत मिलती है। नदी तालाब सब पानी से लबालब भर जाते हैं। लबालब मतलब ओवरफ्लो, ठीक है, अत्यधिक मात्रा, जितनी उसकी क्षमता होती है उससे अधिक, तो उसको लबालब कह सकते हैं। तो सावन के महीने में चारों तरफ हरियाली होती है, बारिश के कारण हरियाली तो स्वाभाविक है, और ज़्यादा बारिश होगी तो नदी सरोवर घाट और यहाँ तक कि घाट उनके किनारे भी डूब जाते हैं, सब पानी से लबालब भर जाते हैं। तो कुछ इस तरह का होता है हमारा सावन का महीना। ठीक है बेटा, तो आगे देखिए जो हमारा अगला महीना है वो है भादो। इसको हम भाद्रपद भी कह सकते हैं। ठीक है बेटा, ये भाद्रपद वही महीना है जिसमें भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ। जन्माष्टमी का त्योहार आता है बेटा इस महीने में। तो देखिए, पता नहीं चलता तारों का, जाने कहाँ मयंक है, झांक नहीं पाता सूरज, भादों का आतंक है। तो देखो बेटा इसमें क्या बताया है कि इस महीने में, भादों के महीने में क्या है कि हमें न तो तारों का पता चलता है, न मयंक का, न सूरज का। मयंक मतलब चंद्रमा, अर्थात ये तीनों, यानी ये तीनों चांद, तारा, तारे और सूरज, इन तीनों का पता ही नहीं चलता कि ये इस महीने से डर के कह सकते हैं कि कहाँ छुप जाते हैं, कभी निकलते हैं क्योंकि बादल छा जाते हैं इस महीने में, भादों के महीने में। तो बादल के कारण क्या है, बादलों के कारण कभी तारे निकलते हैं, कभी फिर छुप जाते हैं, कभी चांद दिखाई देता है, कभी छुप जाता है, कभी बादलों से सूरज क्या है दिखता है, कभी झांक नहीं पाता है। तो यानी ये तीनों ही चांद, तारे और सूरज भादों के जो महीना है भादों का, उसमें क्या है कहीं ना कहीं छुप जाते हैं, खेल खेलते हैं, कभी निकलते हैं, कभी छुप जाते हैं। तो कुछ इस तरह का हमारा भादों का महीना होता है। ठीक है बच्चों, तो।
आज हमने ये छः महीने पढ़े और आशा करती हूँ आपको ये सभी समझ में भी आ गए होंगे। तो आगे के जो छः महीने हैं बेटा वो कल कराएंगे। धन्यवाद।